दोस्तों, आज से सात साल पहले Apple ने अपने आईफोन से Headphone Jack को गायब कर दिया था। तो क्या Apple यहाँ पे सही थी क्या गलत है? क्योंकि सात साल बाद देख के लग रहा है शायद Apple सही थी, क्योंकि उस जमाने में देखा जाए तो Apple का मजाक दुनिया की हर एक कंपनी ने उड़ाया था जो मोबाइल फोन बनाती है। गूगल ने पूरा एडवर्टाइजिंग करी थी इसके अपने पिक्सल के साथ। यहां तक की बात की जाए तो सैमसंग ने तो पूरा का पूरा एड कैंपेन्स तक चला दिए थे कि इस फोन के अंदर Headphone Jack आता है नहीं, आपको डोंगल लेके कैरी करना पड़ता है। हर एक कंपनी ने मजाक उड़ाया। लेकिन आज के समय में बात करूं तो आपको कितने फोन्स के अंदर Headphone Jack देखने को मिलता है। मतलब मैंने एक सिंपल सा पोल रखा था यहाँ पे और उसके अंदर मैंने ये नहीं पूछा कि लोग Headphone Jack का यूज करते कि नहीं करते। मैंने ये पूछा था कि यहाँ पे आप लोग ईयरफोन कौन सी यूज करते हो, ब्लूटूथ की Wired. हालांकि कुछ लोग दोनों भी यूज करते हैं, लेकिन मेजोरिटी जनता के पास आज के समय में ब्लूटूथ earphones भी है और कुछ लोग दोनों को यूज करते हैं। लेकिन दोनों को यूज करने का मतलब ये भी है यहाँ पे कि यहाँ पे आप ब्लूटूथ को भी यहाँ पर ऑन करते हो, और अगर Wired वाला अगर आपका चले जाए, Headphone Jack कंप्लीटली रिमूव कर दिया जाए, तो ब्लूटूथ से भी आप यहाँ पे काम चला सकते हो। तो यार ये एक बात है और ये industry का ट्रेंड हमने देखा है और शायद आने वाले समय में भी देखने को मिलेगा। लेकिन मैं फिर भी बोलना चाहूंगा कि Wired ईयरफोन यहाँ पे खत्म नहीं होने वाले, क्योंकि सस्ते से सस्ते एंड्रॉयड फोन्स आते रहेंगे, सस्ते में आपको ऑप्शंस भी देखने को मिलते रहेंगे और Wired ईयरफोन इजी रहता है, सस्ता रहता है और इस चक्कर में वो तो यहाँ पे एग्जिस्ट करेगा, लेकिन मार्केट उसका छोटे से छोटा होता चलेगा। तो क्या इसका मतलब सच में ये कि Apple सही थी Headphone Jack हटाने के लिए, या फिर बहुत ही सोची समझी साजिश है? सब कुछ इस वीडियो के अंदर बात करने वाले हैं। पसंद लाइक करो, सब्सक्राइब करो चैनल को। लेकिन सबसे पहले एक बात बता देना चाहता हूं कि आज के समय आप मार्केट में अगर आप बाहर निकलेंगे ना, आप देखना कि मार्केट के अंदर कितने टाइप के earphones हैं, आपको Wired कितने लॉन्चेस देखने को मिलते हैं और उसके कंपैरिजन में ब्लूटूथ या वायरलेस के ऊपर जाओ तो उनकी वैरायटी देखिए, लगभग हर एक कंपनी अपना Wired ईयरफोन निकालती है। कितने सारे ऑप्शंस देखने को मिलते हैं। आपको ट्रू वायरलेस चाहिए वो है, आपको नेक बैंड चाहिए वो है, आपको बड़ा हेडफोन के डिजाइन के अंदर चाहिए वायरलेस वो भी आपको देखने को मिल जाएगा। यानी कि वैरायटी बहुत ज्यादा देखने को मिल रही है। और देखा जाए तो पूरी की पूरी की industry यहाँ पे बन गई। जहां पर देखा तो मोबाइल फोन कंपनी तो अपनी earphones बना रही थी, लेकिन जो मोबाइल फोन कंपनी की earphones थे उनको छोड़ छोड़ के लोग दूसरी कंपनी के पीछे भाग रहे हैं। इंडिया में कुछ ब्रांड्स के बात करें मैं तो यहाँ पे बोट की earphones आते हैं, नॉइज की earphones आते हैं, ये कुछ कंपनीज ने अपनी इंडिया में पकड़ बना ली। ऐसी बात की है तो Apple तो अपने AirPods बनाता है, लेकिन यहाँ पे देखा तो रियलमी के भी आपको देखने को मिलते हैं, आपको देखा जाए तो वीवो भी यहाँ पे बनाता है, इसके साथ ही गूगल भी अपने पिक्सल बड्स बना रहे हैं, सैमसंग भी अपने गैलेक्सी बड्स को बना रहे हैं। तो मार्केट में बहुत सारे ढेरों ऑप्शन है और हर एक कंपनी जहां पहले Wired तक फोकस थी वो वायरलेस के ऊपर कंप्लीटली ट्रांजिशन कर चुके हैं और Wired की क्वांटिटी कम हो चुकी है। लेकिन फिर आपने इसके पीछे का रीजन सोचा कि ऐसा क्यों हो गया, मतलब कि क्यों Apple ने इस चीज को मूव सबसे पहले लिया?
देखो, जब Apple का 2016 में आईफोन 7 लॉन्च हो रहा था तो उस समय तो उन्होंने ये पता क्या बोला था कि Headphone Jack हटाने के लिए करेज चाहिए, ये लगभग नाइनटीन सेंचुरी की टेक्नोलॉजी अभी तक चलती हुई आ रही है और हम कुछ नया करना चाहते थे, हम लोग एक बेटर एक्सपीरियंस देना चाहते थे। खैर चलो बात उनकी भी चलो मान लेते हैं, सही है। और एक चीज़ उन्होंने ये बताई थी कि फ़ोन के अंदर Headphone Jack बहुत स्पेस लेता है और हम लोग फ़ोन के अंदर बड़ी बैटरी भी देना चाहते हैं, नए फीचर्स देना चाहते हैं और हम लोग आपको टैप्टिक इंजन वगैरह देना चाहते हैं, जिसके लिए Headphone Jack को हटाना मैंडेटरी हो गया था और उस चक्कर के अंदर हमें तो चीज़ हटानी पड़ गई। खैर ये सब उन्होंने कर दिया, लेकिन बाद में Apple अपने AirPods ले आई और वो चीज़ भी लोगों को पसंद आई। लेकिन अंदर का देखो मेन रीजन तो यही था लास्ट में कि Apple को अपना AirPods ही इंट्रोड्यूस करना था, क्योंकि Apple जैसे अपना AirPods लेकर आ गई वैसे पूरी industry वहां शिफ्ट हो गई, एक पूरा मार्केट ओपन हो गया ब्लूटूथ Wireless Earphones का यहाँ पे। देखो इसमें कोई गलत चीज नहीं थी, लेकिन गलत चीज ये थी कि लोगों को फोर्सफुली मूव किया गया एक Wireless earphone के ऊपर। अब देखा जाए तो Apple ने जो किया तो किया, लेकिन इसके बाद का जो डेटा है वो काफी सरप्राइजिंग है। Apple का जो ईयरफोन वाला मार्केट यानी कि TWS वाला मार्केट में, उसमें Apple टॉप फाइव के अंदर आती है। इवन जो ब्लूटूथ earphones की सेल्स है पिछले कुछ समय में लगातार यहाँ पर राइज कर रही है, पहले से ज्यादा लोग उसको यहाँ पे परचेस कर रहे हैं। और ब्लूटूथ ईयरफोन में बात यह रहती है कि आपने एक साल ले लिया, डेढ़ दो साल चलाया, उसके बाद तो आपको अपग्रेड करना ही करना पड़ेगा, क्योंकि बैटरी के अंदर कोई ना कोई डिग्रेडेशन हो जाएगा, कुछ ना कुछ दिक्कत आने लगेगी और उसके बाद आपको एक नए ईयरफोन को तो लेना ही पड़ेगा। तो जो रिपीटेशन होता है, अपग्रेड साइकिल होता है, वो इंक्रीज हो गई, क्योंकि जब Wired लोग सालों तक चला सकते थे, TWS अगर आप ज्यादा यूज करो तो उसके अंदर दिक्कत आने की प्रोबेबिलिटी भी ज्यादा है। इसके साथ ही आज के समय में अगर मैं Apple का AirPods वाला डिवीजन देख लूं तो वो इतना ज्यादा पैसा बनाता है ना कि इतना दुनिया की बड़ी बड़ी टेक कंपनीज भी नहीं बनाती। मतलब एनवीडिया जो ग्राफिक कार्ड बनाने वाली कंपनी है ना, उससे ज्यादा पैसा है ना Apple का जो AirPods वाला मार्केट है, जो पूरा AirPods पूरा प्रोडक्ट सीरीज निकाल रखी है ना, वो यहाँ पे ज्यादा वैल्यू क्रिएट करता है। समझ सकते हो कि कितना बड़ा प्रोडक्ट उन्होंने यहाँ पे क्रिएट कर दिया। और ये चीज बाकी सारी कंपनीज को धीरे धीरे समझ में आने लगी, तो वो अपने प्रोडक्ट्स भी मार्केट के अंदर लेके आने लग गए। और धीरे धीरे जिन जिन कंपनी ने Apple का मजाक उड़ाया था ना, सारी कंपनी ने अपने प्रीमियम फोन से तो Headphone Jack को तो यहाँ हटा दिया और धीरे धीरे मिड रेंज ऑफ बजट तक ये लोग खिसक गए। और आज के समय में मोबाइल फोन में ईयरफोन मिलना तो दूर की बात हो गई, हर एक कंपनी कहीं ना कहीं अपने Wireless Earphones को यहीं ज्यादा से ज्यादा पुश करती है। खैर ये एक चीज है यहाँ पे। अब इसके नेगेटिव और positive क्या है इसके बारे में बात करता हूँ। देखो positive एक चीज देखा जाए तो जो मैंने पर्सनली ऑब्जर्व करी वो ये देखिए कि पिछले छह सात सालों के अंदर जो क्वालिटी होती है earphones की वो बहुत ज्यादा इंप्रूव हुई है। जो वायरलेस कनेक्टिविटी वो, यहाँ तक कि जो ब्लूटूथ की कनेक्टिविटी है वो बेटर हुई है। जहां पहले ब्लूटूथ ऑडियो को लो क्वालिटी माना जाता था, आज आपको मल्टीपल कोडेक्स देखने को मिलते हैं। आज आप हाई रेस ऑडियो वायरलेस के अंदर सुन सकते हैं। आजकल ऐप्स के अंदर आपको सपोर्ट देखने को मिल जाता है इन सबका। ये काफी सारी चीजें जो पहले Wired में पॉसिबल नहीं थी, अब वायरलेस के अंदर धीरे धीरे पॉसिबल कर रहे हैं। इसके साथ ही बात किया तो एक्टिव नॉइज कैंसिलेशन उसके अंदर एक ऐसी चीज हो गई जो आज के समय में काफी ज्यादा चल रही है, और कन्वीनियंस वाला एक फैक्टर होता है वो यहाँ पर इन्होंने ऐड कर दिया।
ऊपर से बात किया तो पिछले कुछ समय में Wired ईयरफोन से ज़्यादा क्वालिटी की इंप्रूवमेंट आज के समय में वायरलेस के अंदर आई है, और जैसे जैसे टेक्नोलॉजी और एडवांस होगी आपको आने वाले समय में और भी ज़्यादा नई टेक्नोलॉजीज देखने को मिलेंगी। कुछ नई टेक्नोलॉजी के नाम बताऊं मैं आपको, स्पेशल ऑडियो। Apple ने 360 डिग्री ऑडियो 3D head tracking को इंट्रोड्यूस किया था, जो काफी ज्यादा एडवांस चीज थी और डॉल्बी एटमॉस का रियल एक्सपीरियंस ले सकते थे, तो Apple वो लेके आ गया। सैमसंग ने उसे ले लिया। अब गूगल अपने पिक्सल बड्स के अंदर स्पेशल ऑडियो को लाने वाला है। ऐसे स्पेशल ऑडियो जैसे जैसे पॉपुलराइज होगा तो ये एक नया फीचर होने वाला है फ्यूचर के अंदर। ऐसी बात की जाए तो wirelessly high res audio, lossless audio के लिए यहाँ पे काम की जा रही है, जहाँ पे 24 बिट का ऑडियो यहाँ पे आप सुन पाएंगे। ऑलरेडी सैमसंग के गैलेक्सी बड्स 2 Pro के अंदर ये फीचर आ चुका है, लेकिन अब धीरे धीरे ये चीज़ और ज़्यादा पॉपुलर होगी। तो टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट ज़्यादा हो रहे हैं उस साइड के अंदर, और देखा जाए तो एक बेटर लिसनिंग का एक्सपीरियंस मिल रहा है, और वो चीज़ें वहाँ पे पॉसिबल हो रही है जो पहले Wired के अंदर पॉसिबल नहीं थी। ये बात तो मैंने देखी है। लेकिन खराब बात पता मेरे को क्या लगती है? खराब बात पता मेरे को ये लगती है कि हर एक कंपनी घुमा फिरा के से ज़्यादा से ज़्यादा पैसा बना रही है, और उन्होंने Headphone Jack हटाना उनके लिए इसलिए मजबूरी बन गया क्योंकि अगर Headphone Jack नहीं हटाती और साथ में अगर ब्लूटूथ ईयरफोन निकाल देती तो उनका शायद ब्लूटूथ ईयरफोन वाला मार्केट इतना चलता ही नहीं, और इसीलिए Headphone Jack को उन्हें हटाना पड़ गया। इवन खुद देखो यार आप लोग, शुरुआत में खुद डोंगल्स दे रहे थे ये लोग, और डोंगल भी धीरे धीरे बॉक्स से डालना बंद कर दिए उन्होंने, और Apple ने भी अपनी काफी सारी लाइनअप से अपने Headphone Jack को हटा दिया। और बता सकता हूँ कंपनी के लिए देखा जाए तो बहुत ईजी है Headphone Jack को डालना। सालों पहले हमने और पतले फोन में Headphone Jack देखा है, हमने काफी सारे डिवाइसेस के अंदर Headphone Jack देखा है। अगर कंपनी डालना चाहे तो वो डाल सकती है, ये बात उनके लिए पॉसिबल है, लेकिन मार्केट उनका ब्लूटूथ वाला खराब ना हो जाए इसलिए आज के समय में वो यहाँ पर रुके हुए हैं, वो इस चीज़ को इंप्लीमेंट नहीं कर रहे हैं। अब देखते हैं कि फ्यूचर के अंदर ये चीज़ यहाँ पे किस तरीके से इंप्लीमेंट होती है, ये देखने वाली बात रहेगी। हालांकि बात की जाए तो पर्सनली मेरे को क्या लगता है कि Headphone Jack एक काफ़ी अच्छी चीज़ है, क्योंकि Headphone Jack के अंदर आपको हाई रेस डेक्स देखने को मिल जाते थे, अच्छा ऑडियो का सपोर्ट भी देखने को मिलता था। हालांकि ये डिपेंड करता था कि उस फोन के अंदर इस चीज़ को इंप्लीमेंट किया है कि नहीं किया गया। मेरे को आज भी एलजी के फ़ोन याद है जो कि बहुत ही हाई क्वालिटी का डेक प्रोवाइड करते हैं, और उसके अंदर अगर आपने कोई प्रीमियम हेडफोन लगा दिया जो कि बहुत ही हाई एंड हेडफोन है, तो उसके अंदर क्वालिटी का मज़ा बहुत अच्छा हो जाता था। हालांकि हर एक कंपनी उस चीज़ को इंप्लीमेंट नहीं कर सकती थी, लेकिन ये एक काफ़ी इंटरेस्टिंग मूव यहाँ पर मेरे को लगा था। पर्सनली मेरे को लगता है कि Headphone Jack शायद अगर आ जाए तो यूज़र कन्वीनियंस काफ़ी ज़्यादा बेटर होगा, क्योंकि जो लोग दोनों यूज़ करते तो वो एक बेटर चीज़ होगी। और कभी-कभी क्या रहता है कि ईयरफोन की चलते चलते बैटरी खत्म हो गई और उसके बाद उसे चार्जिंग पे लगाओ फिर यूज़ करो, तो वो यार रहता है यार। और साइड में अगर एक वायर वाला ऑप्शन देखने को मिल जाए तो कितना आसान रहेगा ना कि वायर लगा के कम से कम वो तो आप यहाँ चला ही सकते हैं। तो यार ये मेरा कुछ ओपिनियन है इस बारे में, लेकिन लग रहा है कि शायद Apple काफ़ी सही थी, क्योंकि आज के समय पूरी की पूरी industry जो रहती है वो यार ब्लूटूथ के ऊपर मूव कर चुकी है। आप खुद देख सकते हैं स्टेट्स वगैरह।
तो दोस्तों ये सारी कहानी होती है यहाँ पे। और आप लोगों से एक सवाल है कि अगर आप लोगों को प्रेफरेंस मिले Headphone Jack या बिना Headphone Jack वाले फ़ोन लेने का, तो आप लोग क्या लोगे? क्योंकि मेरे को पता है कि काफ़ी सारे लोगों के पास ब्लूटूथ ईयरफोन है, लेकिन क्या ब्लूटूथ ईयरफोन वाले भी Headphone Jack वाला फ़ोन लेके Wired ईयरफोन को ट्राई करेंगे या नहीं करेंगे, ये बात मैं जानना चाहता हूँ। Thank you आपको वीडियो देखने के लिए। मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वन के अंदर। Good bye.